अस्सलामुअलैकुम, hello friends, welcome to my Jahan Ara's kitchen. आप सब कैसे हैं? अल्हम्दुलिल्लाह, उम्मीद करती हूँ आप सब खैरियत से ज़रूर होंगे। आज मैं आप सबके साथ मीठी dahi bhalla ki recipe share करने वाली हूँ। इसे बनाना बहुत ही आसान है, बहुत ही सॉफ्ट dahi bhalla बनकर तैयार होता है। तो फ्रेंड्स, इस वीडियो को एंड तक ज़रूर देखते रहिए, आप लोगों को बहुत ही पसंद आएगा। अगर आज की रेसिपी आप लोगों के लिए हेल्पफुल लगती है तो प्लीज़ इस वीडियो को LIKE👍, SHARE और मेरे चैनल को SUBSCRIBE ज़रूर कीजिएगा। तो चलिए जल्दी से स्टार्ट करते हैं मीठी dahi bhalla ki recipe. मीठी dahi bhalla बनाने के लिए मैंने दो कप उड़द की दाल को छः से सात घंटे के लिए पानी में भिगो कर रखा था। आप देख सकते हैं दाल अच्छी तरह से फूल चुका है और इसे मैंने दो से तीन बार अच्छी तरह से पानी से साफ भी कर लिया है। अब मैं इसका एक फ़ाइन पेस्ट कर लूँगी। थोड़ा सा पानी डालकर इसे हम फाइन पेस्ट कर लेंगे। तो देखिए फ्रेंड्स, मैंने दाल को पीस लिया है। थोड़ा सा पानी डालकर मैंने इसका एक फाइन पेस्ट कर लिया है। अब मैं यहाँ पर एक चम्मच के करीब बारीक कटी हुई अदरक डाल लेती हूँ। इसी के साथ तीन से चार हरी मिर्च को मैंने बारीक काट लिया है, उसे भी डाल लेती हूँ। इसी के साथ आधी कप के करीब हरे धनिया को बारीक काट कर डाल लेना है। एक चुटकी के करीब हमें हींग डालना है। एक छोटी चम्मच के करीब साबुत जीरा हमें डाल लेना है। इन सभी चीज़ों को हम पहले अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे, यानी दाल के बैटर के साथ हम इसे अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे और उसके बाद हमें इसे अच्छी तरह से फेंटना है, यानी हमें दाल को हल्का होने तक फेंटते रहना है। चार से पाँच मिनट के लिए इस तरह से हमें लगातार हमें फेंटना है। जैसे कि दाल जो है बिल्कुल क्रीमी फॉर्म पर आ जाएगा तब तक हमें इसे फेंटना है। ऐसा करने से क्या ना, दाल जब हम इसे पकौड़े बनाएंगे बहुत ही भल्ला हमारा जो है सॉफ्ट बनेगा। तो देखिए अब जो है दाल एक क्रीमी फॉर्म पर आ चुका है। आप देख सकते हैं इसे मैंने पाँच मिनट के लिए अच्छी तरह से लगातार फेंट लिया है। अब मैं यहाँ पर एक छोटी चम्मच के करीब नमक डाल लेती हूँ। नमक डालने के बाद हम इसे अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे। दाल को हम जितना फेंटेंगे अच्छी तरह से उतना ही हमारा भल्ला जो है बहुत ही सॉफ्ट बनेगा। तो देखिए अब जो है हमारा दाल बिल्कुल तैयार है, दाल का बैटर। अब हमें क्या करेंगे, इससे छोटे-छोटे पकोड़े बनाएंगे। तो स्टोव के हाई टू मीडियम फ्लेम पर मैंने तेल को अच्छी तरह से गर्म कर लिया है और ये जो तेल है फॉर्च्यून का रिफाइंड ऑयल है, आप इसे सरसों का तेल मत समझिएगा। तो अब तेल जो है अच्छी तरह से गर्म हो चुका है। अब मैं यहाँ पर छोटे-छोटे पकौड़े के साइज़ में दाल को डाल लेती हूँ, दाल के बैटर को, और हमें इसे तीन से चार मिनट के लिए मीडियम टू लो फ्लेम पर फ्राई कर लेना है। जैसे हम पकौड़े डालेंगे फ़ौरन ही हमें उसे पलटना नहीं है, थोड़ा हम उसे एक मिनट के लिए उसी तरह से छोड़ देंगे मीडियम फ्लेम पर, उसके बाद हम इसे पलटेंगे। तो अब मैं इसे पलट लेती हूँ और हमें मीडियम टू लो फ्लेम पर चार से पाँच मिनट के लिए इसे फ्राई कर लेना है ताकि दाल भी अच्छी तरह से पक पक जाए। अगर हम हाई मीडियम फ्लेम हाई फ्लेम पर इसे तलेंगे तो ऊपर से क्रिस्पी हो जाएगा लेकिन अंदर से वो कच्चा रहता है। तो मीडियम लो फ्लेम पर हम इसे चार से पाँच मिनट के लिए अच्छी तरह से फ्राई कर लेंगे। तो आप देख सकते हैं अब जो है पकोड़े का कलर पूरी तरह से चेंज हो चुका है। अब मैं इसे छान लूँगी। तो उसके लिए मैंने एक बाउल पर थोड़ा सा गर्म, हल्का गर्म पानी यहाँ पर डाल लेती हूँ, क्योंकि हमें पकोड़े को तेल से छानने के बाद फ़ौरन हम इस पानी में डालेंगे। तो अब मैं पकौड़े को तेल से छान लेती हूँ और उस तरह से पानी में हमें डिप कर लेना है। अगर हम इसे ठंडे पानी में डालेंगे तो वो सॉफ्ट नहीं होगा। अगर हम हल्के गर्म पानी में इस तरह से पकौड़े को डाल देंगे तो बहुत जल्द सॉफ्ट हो जाता है और आप इसे इंस्टेंट सर्व भी कर सकते हैं। तो देखिए इसी तरह से सभी पकौड़े को मैं पहले तेल से छान कर इस तरह से पानी में डाल लूँगी। और पानी आपको इतना रखना है जैसे कि पकौड़े अच्छी तरह से डीप हो जाएं और वो फूल कर थोड़े से बड़े साइज़ में भी हो जाते हैं। तो देखिए अब मैं इस बाउल को लिड से कवर कर लेती हूँ। सिर्फ चार से पाँच मिनट के लिए हम इसे ऐसे ही छोड़ देंगे। उसके बाद हमें क्या करना है, dahi bhalla सर्व करना है। लेकिन आज हम मीठा dahi bhalla बना रहे हैं तो उसके लिए हमें मीठा दही जो है उसे तैयार कर लेना है। तो यहाँ पर एक बाउल में मैंने लिया है दो कप के करीब दही और दही आपको यहाँ पर गाढ़ा दही लेना है। तो अब मैं दही को अच्छी तरह से पहले फेंट लूँगी क्योंकि हमें दही को बिल्कुल एक क्रीमी टेक्सचर पर लाना है। तो इसी दौरान अब मैं यहाँ पर डाल लेती हूँ चार से पाँच चम्मच के करीब शुगर पाउडर। चीनी को मैंने चटनी के जार पर डालकर इस तरह से पाउडर कर लिया है। अब मैं यहाँ पर चार से पाँच चम्मच के करीब डाल लेती हूँ शुगर पाउडर को और मैं इसे अच्छी तरह से मिक्स कर लूँगी। और दही हमेशा फ्रेश दही का इस्तेमाल करें। तो इसे मिक्स अच्छी तरह से कर लेना है। अब देखिए हमारा दही जो है बिल्कुल एक क्रीमी टेक्सचर पर आ चुका है। इसी तरह से आपको बनाना है, इसमें बिल्कुल भी आपको पानी नहीं डालना है। तो चलिए अब हम चलते हैं भल्ले की तरफ देख लेते हैं। और आप देख सकते हैं पाँच मिनट के अंदर कितना फूल चुका है। अगर हम इस तरह से गर्म पानी में इसे डिप करके रखते हैं तो बहुत ही आसानी से फूल जाता है। और आप देख सकते हैं टूटने भी लगता है, इतना सॉफ्ट हो चुका है। तो चलिए अब हम इसे सर्व करेंगे। सर्व करने के लिए मैंने एक बाउल ले लिया है, सर्विंग बाउल। अब मैं यहाँ पर एक एक करते हुए इस तरह से पकौड़े को रख लेती हूँ, यानी भल्ले को हमें रख लेना है। और हल्का सा हमें स्क्वीज़ करना है, ज़्यादा हम इसे स्क्वीज़ नहीं करेंगे क्योंकि मैं यहाँ पर दही जो है गाढ़ा रखी हूँ, पतला नहीं रखी हूँ। तो इसलिए हमें इसे हल्का सा स्क्वीज़ कर लेना है और एक एक करते हुए भल्ले को पहले डाल लेना है। इस तरह से एक बार मीठी dahi bhalla ज़रूर बनाकर देखिए, आप लोगों को बहुत ही पसंद आएगा। अब मैं यहाँ पर डाल लेती हूँ दही। दही को अच्छी तरह से चारों तरफ आपको फैला कर डाल लेना है। तो इस तरह से दही को डाल लें जैसे कि हमारा भल्ला जो है अच्छी तरह से कवर हो जाए। बहुत ही क्रीमी हमारा दही जो है उसका टेक्सचर बन चुका है। अब मैं यहाँ पर डालने वाली हूँ मीठी चटनी। अमचूर की मीठी चटनी है, इसकी मैंने रेसिपी अपलोड कर दी है, आप चाहें तो देख सकते हैं, उसकी लिंक मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स पर डाल दूंगी। बहुत ही मज़ेदार की चटनी बनकर तैयार होती है। तो अब मैं यहाँ पर तीन से चार चम्मच के करीब डाल लेती हूँ मीठी चटनी। बहुत ही मज़ेदार की मीठी चटनी बनकर तैयार हुई है। तो अब हमें क्या करना है, यहाँ पर डाल लेती हूँ कुछ भुना हुआ जीरा पाउडर। जीरा भुना हुआ पाउडर यहाँ पर स्प्रिंकल कर लें। इसी के साथ मैं यहाँ पर डाल लेती हूँ काला नमक भी हमें स्प्रिंकल कर लेना है। आप चाहे तो यहाँ पर हरी चटनी का भी इस्तेमाल कर सकते हैं, लेकिन मीठी dahi bhalle में मीठी चटनी ज़्यादा अच्छा लगता है खाने में। सबसे आखिर में मैं यहाँ पर लाल मिर्च का पाउडर उसे भी स्प्रिंकल कर लूँगी।
तो लीजिए फ्रेंड्स, हमारा मीठी dahi bhalla बिल्कुल बनकर तैयार है, यानी मीठा dahi bhalla. तो इसे ज़रूर बनाकर देखिए, आप लोगों को बहुत ही पसंद आएगा और आपका dahi bhalla जो है बहुत ही सॉफ्ट बनता है। तो आप देख सकते हैं कितना सॉफ्ट बना है, बहुत ही लाजवाब dahi bhalla बनकर तैयार हुआ है। आप इसे ज़रूर ट्राई करें, बहुत ही Simple तरीके से मैंने आप लोगों के साथ शेयर किया है रेसिपी, तो ज़रूर ट्राई कीजिए और मुझे फीडबैक करना मत भूलिएगा आखिर आपकी मीठा dahi bhalla कैसा बना। तो फ्रेंड्स, अगर आज की मीठी dahi bhalle की रेसिपी आप लोगों को पसंद आई है, आप लोगों के लिए हेल्पफुल लगती है, तो प्लीज़ इस वीडियो को LIKE👍, SHARE और मेरे चैनल को SUBSCRIBE ज़रूर कीजिए। साथ में बेल आइकन को क्लिक करना मत भूलिए, उससे मेरी वीडियो की नोटिफिकेशन आपके फ़ोन पर सबसे पहले पहुंचेगी, आप उसे सबसे पहले देख पाएंगे। और सबसे आखिर में आज की मीठी dahi bhalle की रेसिपी आप लोगों को कैसी लगी प्लीज़ कमेंट करके भी ज़रूर बताइए।
आज मैं आप सबके साथ dahi bhalle की रेसिपी शेयर करने वाली हूँ। इसे बनाना बहुत ही आसान है और मैं यहाँ पर तड़के वाली dahi bhalle की रेसिपी शेयर करूँगी। अगर आप इसे फर्स्ट टाइम भी अपने घर पर बनाएंगे, आपका dahi bhalla बहुत ही सॉफ्ट बनेगा और ये खाने में माशाल्लाह बहुत ही मज़ेदार का होता है। तो फ्रेंड्स, इस वीडियो को एंड तक ज़रूर देखते रहिए, आप लोगों को बहुत ही पसंद आएगा। तो चलिए जल्दी से स्टार्ट करते हैं dahi bhalle की रेसिपी। dahi bhalla बनाने के लिए मैंने यहाँ पर उड़द दाल का इस्तेमाल किया है। एक कटोरी भरकर उड़द दाल को मैंने रात भर पानी में भिगो लिया था 8 से 10 घंटे के लिए। आप देख सकते हैं इस तरह से फूलकर साइज़ में बड़ा हो चुका है। मैंने यहाँ पर 3 हरी मिर्च ली है, 1 इंच के अदरक का छिलका उतार कर मैंने लिया है। मैं दाल के साथ हरी मिर्च और अदरक को पीसूँगी। तो चलिए हम इसे डाल लेते हैं जार पर। थोड़ा थोड़ा पानी डालेंगे और इसका हम एक फ़ाइन पेस्ट तैयार कर लेंगे। तो लीजिए, मैंने दाल को अच्छी तरह से पीस लिया है। अब मैं इसे एक बाउल पर ट्रांसफ़र कर लेती हूँ। आप देख सकते हैं दाल को मैंने ज़्यादा पतला नहीं किया है, थोड़ा थोड़ा पानी डालकर इतना ही हमें ठीक रखना है दाल को। अब मैं यहाँ पर एक छोटी चम्मच के करीब नमक डाल लेती हूँ। नमक डालने के बाद हम इसे अच्छी तरह से मिक्स करेंगे और 8 से 10 मिनट के लिए हमें इसी तरह से इसे फेंटते रहना है। dahi bhalla बनाने का सबसे मेन स्टेप यही होता है, जितना हम दाल को अच्छी तरह से फेंटेंगे उसके अंदर जितना एयर जाएगा हमारा dahi bhalla उतना ही फूलेगा और सॉफ्ट बनेगा। तो इसे मैं अच्छी तरह से फ्लफ़ी होने तक फेंट लेती हूँ। 8 से 10 मिनट के बाद आप देख सकते हैं हमारा दाल कितना फ्लफ़ी हो चुका है। ये एक तरीका होता है दाल को फेंट कर जानने का, हमारा दाल अच्छी तरह से फूलेगा कि नहीं अगर हम भल्ले बनाएंगे। और एक स्टेप होता है, इस तरह से मैंने कटोरी में पानी लिया है और थोड़ा सा बैटर डाल के आपको दिखाती हूँ। तो इस तरह से जब हमारा बैटर तैरेगा पानी में तो समझ लीजिए हमारा बैटर बिल्कुल तैयार है भल्ले बनने के लिए। आज मैं आप लोगों को भल्ले बनाने का बहुत ही आसान सा तरीका बताने वाली हूँ। मैंने यहाँ पर एक थोड़ा सा पानी लिया है कटोरी में और एक डंकर लिया है छोटा सा। जितना बड़ा साइज़ का मैं dahi bhalla बनाऊँगी उतना बड़ा साइज़ का मैंने यहाँ पर ले लिया है एक डंका। आप चाहें तो स्टील का कटोरी का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। पहले पानी में आपको उसे डिप करना है, उसके बाद बैटर में डालना है और फिर से आप उस बैटर को तेल पे डाल दें। इस तरह से क्या ना चम्मच आसानी से बैटर छोड़ देगा और आपका गोल गोल भल्ला बनकर तैयार होगा।
के हाई टू मीडियम फ्लेम पर मैंने कढ़ाई में तेल पहले ही गर्म कर लिया है। तेल को हमें यहाँ पर ज़्यादा गर्म नहीं करना है, हल्का सा हम गर्म करेंगे और इस तरह से हमें बैटर डाल लेना है। तो यहाँ पर मैं कढ़ाई में चार भल्ले डाल लेती हूँ इस तरह से। बहुत ही आसान तरीके से भल्ला हमारा तेल में चला जाता है। तो अब मैं इसे पलटते हुए तलूँगी चार से पाँच मिनट के लिए मीडियम टू लो फ्लेम पर। भल्ले को हमें कभी भी हाई फ्लेम पर नहीं तलना है, मीडियम टू लो फ्लेम पर हम इसे तलेंगे। अगर हम हाई फ्लेम पर तलेंगे ऊपर से कलर तो आ जाएगा इसका, लेकिन अंदर से कच्चा रहेगा। तो मीडियम टू लो फ्लेम पर हम इसे चार से पाँच मिनट के लिए अच्छी तरह से तलेंगे। तो देखिए फ्रेंड्स, मैंने इसे तल लिया है और इसका कलर आप देख सकते हैं बिल्कुल सुनहरा कलर आ चुका है। अब मैं इसे तेल से छान कर निकाल लेती हूँ और इसी तरह से मैं सभी भल्ले को पहले तल लूँगी। बड़े को तलने के बाद अब मैं इसे गर्म पानी में डिप करके रखूँगी, वो भी आधे घंटे के लिए। तो मैंने एक बाउल में पानी ले लिया है। इतना पानी लें जितना आपका बड़ा जो है अच्छी तरह से डिप हो सके, तो उसी तरह से आप यहाँ पर पानी ले लें और आधे घंटे के लिए हमें इसे छोड़ देना है। तो चलिए, मैंने सभी भल्ले को इसमें डाल लिया है। अब मैं इसे आधे घंटे के लिए साइड पर रख लेती हूँ। अब मैं यहाँ पर एक बाउल लेती हूँ और मैं यहाँ पर एक कप के करीब दही डालूँगी। दही को हमें अच्छी तरह से फेंट लेना है और मैं यहाँ पर दो से तीन ग्लास के करीब पानी डालने वाली हूँ, क्योंकि मैं यहाँ पर पतली तड़के वाली dahi bhalle बनाने वाली हूँ, जिसका दही जो है पतला रहता है, तो मैं वैसा ही आज dahi bhalle बनाऊँगी। तो अब मैं यहाँ पर डाल लेती हूँ एक छोटी चम्मच के करीब चाट मसाला पाउडर, एक छोटी चम्मच के करीब काला नमक और एक छोटी चम्मच के करीब सादा नमक। तो इसे मैं अच्छी तरह से मिक्स कर लूँगी, मिला लूँगी। तो ये हमारा दही जो है बिल्कुल तैयार है, पतली वाली दही। लेकिन अब मैं इस दही को तड़का लगाऊंगी। हमें चाहिए कुछ करी पत्ते, चार से पाँच लाल सूखा मिर्च, एक छोटी चम्मच साबुत जीरा, एक छोटी चम्मच सरसों के दाने, एक छोटी चम्मच हींग। अब मैं मीडियम फ्लेम पर तड़का पैन रखी हूँ। यहाँ पर मैं एक चम्मच के करीब रिफाइंड ऑयल डालूंगी। ज़्यादा हमें तेल नहीं डालना है, सिर्फ एक चम्मच के करीब चाहिए। तेल जब हमारा हल्का गर्म हो जाएगा, मैं यहाँ पर सभी चीज़ यहाँ पर डाल दूँगी। हमने जो तड़का लगाने के लिए रखा था उसे मैं यहाँ पर डाल लेती हूँ। छः से सात सेकंड के लिए हम इसे तेल में सौटे करेंगे। अब हमारे तड़के से बहुत ही अच्छी खुशबू आने लगी है। सबसे आखिर में मैं यहाँ पर आधी छोटी चम्मच के करीब लाल मिर्च पाउडर डाल लेती हूँ। इससे हमारा dahi bhalle का कलर बहुत ही अच्छा आएगा और खाने में भी तीखा चटपटा सा लगेगा। तो अब मैं स्टोव को ऑफ कर लेती हूँ और हमारा तड़का बिल्कुल तैयार है। इसे मैं डालूँगी दही में। हमने जो पतला वाला दही बना कर रखा था उसमें मैं डाल लेती हूँ और इसे मैं अच्छी तरह से मिक्स कर लूँगी। हमारा तड़के वाला दही बिल्कुल तैयार है। अब मैं इस दही में डालने वाली हूँ भल्ले, जिसे हमने आधे घंटे के लिए पानी में भिगो कर रखा है, यानी डिप करके रखा है। तो आप देख सकते हैं साइज़ में कितना डबल हो चुका है। अब मैं इस तड़के वाले दही में इस भल्ले को डालूंगी। हाथ से हल्का सा आप स्क्वीज़ कर लें, जितना एक्स्ट्रा पानी होगा वो निकल जाएगा और दही में जाते ही दही को अपने अंदर ये ऑब्जॉर्व कर लेगा, जिससे हमारा भल्ला बहुत ही सॉफ्ट बनेगा और साथ ही खाने में माशाल्लाह बहुत ही टेस्टी लगता है। तो इस तरह से मैं सभी भल्ले को हाथ से हल्का हल्का स्क्वीज़ करके दही में डाल दूँगी।
तो लीजिए हमारा dahi bhalle बिल्कुल बनकर तैयार है, लेकिन मैं इसे 10 से 15 मिनट के लिए इसी तरह से इसे छोड़ दूंगी। वो इसलिए अगर भल्ले दही में डीप होकर रहेंगे तो जितना दही पतला दही हमने बनाया है वो अपने अंदर अच्छी तरह से ऑब्जॉर्व कर लेगा और हमारा dahi bhalla बहुत ही सॉफ्ट बनेगा और खाने में भी माशाल्लाह बहुत ही मज़ेदार का लगेगा। तो आप देख सकते हैं मैंने इसे 15 से 20 मिनट के लिए इसी तरह से दही में छोड़ दिया था। अब हमारा dahi bhalle बिल्कुल तैयार है खाने के लिए और आप फूल कर भी कितना साइज़ में बड़ा हो चुका है, यानी डबल हो चुका है। अब मैं इसे आपको तोड़ कर दिखाती हूँ। तो देखिए हमारा dahi bhalle बिल्कुल बनकर तैयार है। इसका दही माशाल्लाह बहुत ही टेस्टी होता है, चटपटा होता है। तो आप इसे एक बार ज़रूर बनाकर देखिए। और हमारा भल्ले भी कितना सॉफ्ट है, आप देख सकते हैं टूट जाता है। अगर हम इसे इस तरह से चम्मच से अगर तोड़ते हैं तो बहुत ही आसानी से टूट जाता है। तो इस तरह से एक बार आप ज़रूर बनाकर देखिए, आप लोगों को बहुत ही पसंद आएगा। आप चाहें तो भल्ले खाने के बाद इसके दही को भी पी सकते हैं, बहुत ही चटपटा सा दही लगता है पीने में। तो फ्रेंड्स आज की dahi bhalle की रेसिपी आप लोगों को कैसी लगी प्लीज़ कमेंट करके ज़रूर बताइए और अच्छी लगी हो तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक शेयर करना मत भूलिएगा अपने फ्रेंड्स और फैमिली के साथ। और इसी तरह की बहुत सारी इंटरेस्टिंग रेसिपी देखने के लिए मेरे चैनल को जल्द से जल्द सब्सक्राइब कर लीजिए। तो चलिए मिलते हैं एक नई रेसिपी के साथ। अपना ख्याल रखें और मुझे दुआओं में याद ज़रूर रखें। अल्लाह हाफिज़।